Hello guys, कैसे हैं आप लोग? आप सबका स्वागत है फिर से नई ब्लॉग वीडियो में। मेरा नाम मोहम्मद Abrar सिद्दीकी और गाइस फाइनली जो है ना indraprastha park पहुंच चुका हूं। एक्चुअल में क्या होता है कि एक दिन में मैं चार जगह जा कर के जो है ना वीडियो शूट करता हूँ, ठीक है। तो पहले मैं राजघाट गया, राजघाट में जो है ना वीडियो शूट करने के बाद में मेरे फ्रेंड ने कहा कि वहीं पास में ही जो है indraprastha park भी वहाँ चले जाओ। तो मैं एक बंदे से पूछा, उसने कहा कि थोड़ी दूर और है। फिर दूसरे से पूछा थोड़ी दूर और है, थोड़ी दूर और है, थोड़ी दूर और है। थोड़ी दूर करते करते जो है गाइज मैं जो है ना 7 किलोमीटर पैदल चल गया था। और उसके बाद जो है फाइनली आप देख रहे हो कि मैं indraprastha park पहुंच चुका हूं। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि कहीं बंद ना हो जाए। गाइज ये पार्क ही नहीं है, यहाँ पर है ना गौतम बुद्ध का जो है ना मंदिर है, stupa है। वो stupa है जो लद्दाख में है और उसी का डुप्लीकेट जो है वो दिल्ली में है। तो गाइज ये वीडियो जो है ना बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो चलिए मैं अंदर की तरफ चलता हूँ और आपको है ना पूरा फुल व्यू दिखाता हूँ और गौतम बुद्ध का जो है ना मैं आपको हिस्ट्री भी बताने वाला हूँ, ठीक है गाइस। तो चलते हैं, हम ब्लॉग को शुरू करते हैं। गाइस indraprastha park आने का जो नियर बाय मेट्रो स्टेशन है वो निज़ामुद्दीन है और थोड़ी दूर पैदल चलने के बाद जो है ना आप आ सकते हो और या फिर ऑटो वाला भी आपको छोड़ेगा, यहीं पर ही छोड़ेगा, आप देख सकते हो, ठीक है। और जस्ट इसी के सामने जो है ये मेन गेट है ये। तो चलिए हम अंदर की तरफ चलते हैं अब। गाइस हम जो है ना अंदर की तरफ आ चुके हैं। गौतम बुद्ध का जो है ना ये मंदिर है और कहते हैं कि गौतम बुद्ध का जो है ना अस्थियाँ जो है वो थोड़ा सा यहाँ पर भी है, इसीलिए जो है ना यहाँ पर गौतम बुद्ध का जो है ना मंदिर बना दिया गया है। तो अब जो है गाइस हम इसके अंदर चलते हैं और इसका है ना पूरा व्यू दिखाते हैं। गाइस फाइनली जो है वो बहुत हम पास आ चुके हैं और मंदिर में आने के लिए जो है ना एक दरवाज़ा ये भी है। आप इस दरवाज़े से अगर आप एंटर करोगे ना तो यहाँ से एंटर करने के बाद में डायरेक्ट जो है आप मंदिर की तरफ ही जाओगे। गाइस मेन दरवाज़ा के पास जो है ना हम आ चुके हैं, अब यहाँ से व्यू देख सकते हो आप। गाइस मैं आप लोगों को जो है ना व्यू दिखाता हूँ, आप कितना बेहतरीन व्यू है। इसकी जो है ना कारीगरी देखो गाइस, इसके दरवाजे का, और किस तरीके से जो है ना वो नक्काशी की गई है, देख रहे हो आप। जूम करके भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखो आप कितना खूबसूरत है।
हाथी बने हुए हैं और जस्ट सामने जो है वो सुफा दिख रहा है आपको। और ये पूरा जो है वो वाइट पत्थर से बना हुआ है और बताते हैं कि वाइट पत्थर जो होता है ना वो शांति के लिए माना जाता है, समझ रहे हो ना। तो इसकी कारीगरी देखो आप कितना खूबसूरत है। और यहाँ पर जो है ना वो दो शेर हैं दरवाजे पे, देख रहे होंगे आप यहाँ पर, ठीक है। कुछ बच्चे वगैरह यहाँ पर जो है कृपया जूते चप्पल उतार दें अगर आप जाना चाहते हैं तो। हम पहले जूता चप्पल उतार दें। गाइस फाइनली जो है वो मैं ऊपर आ चुका हूँ, ठीक है। और मैं आप लोगों को जो है ना व्यू दिखाता हूँ। आज जो है ना संडे है तो क्राउड ज़्यादा है, यहाँ पे देख रहे होंगे आप। ऑसम। गाइस यहाँ पर जो है ना सुकून भी है काफ़ी, क्योंकि ये पूरा जो है वाइट पत्थर से बनाया गया है, ठीक है। और वाइट पत्थर जो है ना वो शांति के लिए माना जाता है। गौतम बुद्ध के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, इसकी जो पैदाइश हुई थी वो 573 ईस्वी में पैदा हुए थे ये। जैसे मैं आप लोगों को बता दूं कि हर धर्म में एक महान इंसान होता है। जैसे मुसलमान धर्म में है ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो दीन का दावत देते थे। हिंदू धर्म में है ना सबसे ज़्यादा जो है ना राम को माना जाता है। इसी तरीके से ये गौतम बुद्ध जो है ये बौद्ध धर्म के जो है ना ऐसे ही माना जाते हैं। 29 साल की उम्र में जो है इन्होंने है ना घर बार सब छोड़ दिया था और जंगल में चले गए थे। और इनको जो है ना कहते हैं कि उस धर्म के हिसाब से जो है ना इनको शक्ति भी मिल गई थी, समझ रहे गाइस। तभी से जो है ना ये सबके दिलों में है ना राज कर रहे हैं गौतम बुद्ध जो है। और इनके जो मानने वाले हैं वो सबसे ज़्यादा आपको लद्दाख में ही मिलेगा। कहते हैं कि लद्दाख में जब ये मरे थे तो उनका कुछ अस्थियाँ जो है वो दिल्ली के अंदर आया था और अस्थि का जो कलश होता है ना वो यही है और इसी सुफा के अंदर है गाइस। तो चलिए मैं आप लोगों को थोड़ा और व्यू दिखाता हूँ। गाइस अभी जो है ना मैं ऊपर हूँ और ऊपर से जो है ना बहुत बेहतरीन व्यू आता है, वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। आप ये देख सकते हो गाइस। अभी जो है ना वो शाम भी हो रहा है। यहाँ पर जो है ना पार्क का व्यू देखो गाइस, कितना खूबसूरत और कितना बेहतरीन तरीके से जो है ना इस पार्क को मेंटेन कर रखा है गाइस, ये देखो आप। तो गाइस यहाँ पर फैमिली जो है ना वो ज़रूर विजिट करें। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ज़्यादातर फैमिली है, यहाँ पर कपल्स वगैरह का जो है ना कोई चारा नहीं है, समझ रहे हो ना, फैमिली है। और ये मंदिर है एक तरीके से, आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत है।
अब जो है ना हम चलते हैं बाहर की तरफ, झूला वगैरह झूलने का है तो वो मैं आप लोगों को व्यू दिखाता हूँ, ठीक। गाइज़ अभी जो है ना हम बाहर आए हैं, ठीक है। और बाहर आने के बाद जो है यहाँ पर देखोगे आप कुछ जगह है घूमने का, तो उस तरफ चलते हैं, देखते हैं क्या है। ये है गाइज़ एक पहाड़ की तरीके से, ठीक है, और वाइट पत्थर से बना हुआ है ये भी, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये। और यहाँ सामने में जो है एक झील है, यहाँ पर जो है एंट्री अलाउड नहीं है, देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत है व्यू। गाइज अब जो है ना हम बाहर की तरफ चलते हैं, ठीक है। और बाहर भी जो है ना बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए, तो उसका जो है ना व्यू आप लोगों को दिखाता हूँ मैं, और फिर जो है मैं ब्लॉग को वहीं एंड करूँगा, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे मेरे पीछे कितना बेहतरीन व्यू है, पीछे देख रहे हो आप, मैं बाहर की तरफ जा रहा हूँ, बहुत ही प्यारा व्यू है गाइस, यहाँ विजिट ज़रूर करो आप, बहुत ही अच्छी जगह है ये देख रहे हो। तो आप यहाँ से एक बार व्यू देखो आप, ये देखो कितना बेहतरीन व्यू है ना गाइस, बहुत बेहतरीन। पता है एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, मेरा भांजा छोटा सा था तो बच्चा था, बच्चा तो कहते हैं कि भगवान का रूप होता है, तो वो यहीं आया था तो यहीं टॉयलेट कर दिया था इसी मंदिर में। <laughs> समझ रहे हो, इसी मंदिर में ही। तो बच्चा तो खैर भगवान का रूप होता है गाइस। गाइस यहाँ से जो है ना बाहर निकलने के बाद हमने एंट्री यहीं से की थी, ठीक है। यहाँ पर देख रहे होंगे सारे फैमिली वाले बंदे हैं। यहाँ पर देखोगे बहुत अच्छा जो है ना बच्चों का जो है ना झूले वगैरह का इंतज़ाम है। <laughs> बच्चे जो है यहाँ पे पार्टी कर सकते हैं, आप देख रहे होंगे बिल्कुल फ्री में। बहुत प्यारा देख रहे हो आप ये झूला वगैरह। यानी आज संडे है तो क्राउड है। और जस्ट इसी के सामने में ही जो है वो कैंटीन है, ये देख रहे होंगे आप। यहाँ पर कैंटीन है, कैंटीन का भी सहूलत है, तो टेंशन नहीं है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर जो है फैमिली के साथ आप जो है ना पिकनिक भी कर सकते हो, यहाँ पर बच्चों को ला सकते हो, ठीक है। कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री है। ये देख रहे हैं बच्चों का झूला। उस तरफ अगर आप जाते हो तो उधर जो है ना वो पार्क है, और भी बेहतरीन सुकून वाला।
गाइस चलते चलते जो है ना मैं थक गया हूँ और थक करके जो है ना मैं बैठ गया हूँ अभी पार्क में, ठीक है। और बहुत चला हूँ यार गाइस, मैं बहुत चला हूँ, आप यकीन नहीं मानोगे, बहुत चला हूँ मैं, 7 किलोमीटर तक पैदल चला हूँ। मैंने आप लोगों को मंदिर का और इस पार्क का, ये पार्क ही नहीं, पार्क के साथ साथ एक जो है ना एक मंदिर भी है। I hope कि ये ब्लॉग जो है आप लोगों को पसंद आया होगा। गाइस इसी तरीके का मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, बस आप लोगों का मुझे सपोर्ट चाहिए, ठीक है। प्यार देते रहिए। सब्सक्राइब अगर करते हैं तो बहुत बेस्ट है, अगर नहीं तो आप मुझे यूँ ही प्यार देते रहिए, ठीक है। और फिर मिलेंगे गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। मैं ऐसा ही वीडियो बनाता रहता हूँ। दिल्ली में आप हो तो आप विज़िट ज़रूर करो, अगर दिल्ली से बाहर हो तो आप मेरे साथ है ना घूम सकते हो, क्योंकि मेरी ही तरह जो है ना आप भी घुमक्कड़ बनो, ठीक है गाइस, घर बैठे बैठे। अल्लाह हाफिज़।